Hello everyone, welcome to my YouTube channel Educo Classes. My name is Manish और आप देख रहे हैं Educo Classes को। दोस्तों आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास टेंथ की सिलेबस, जिसमें हम आज कवर करेंगे Geography बुक से रिसोर्स एंड डेवलपमेंट। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि ये NCERT बेस्ड पर मैं आज को आप सबको डिस्कस करूंगा। दोस्तों यहाँ पर मैं NCERT के उन सारी चीज़ों को मैं आपको डिस्कस करूंगा जो एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। दोस्तों उन सारे कंटेंट को मैं आपको डिस्कस नहीं करूंगा जो बोरिंग होने वाला है। इस वीडियो में इंटरेस्ट के साथ आप बने रहो ताकि मैं आपको बताऊंगा लास्ट में ये टॉपिक खत्म होने के बाद कौन-कौन से क्वेश्चंस एग्जाम्स में आएंगे और आपको कुछ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करवाएंगे, कुछ आंसर दे देंगे ताकि आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। दोस्तों आपको ये भी मैं बताऊंगा कि आपको कैसे एग्जाम्स में आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकते हो, ताकि आप कैसे आंसर भी लिखोगे ताकि आपका, अ, क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हो, एग्जामिनर आपको उस क्वेश्चंस के बेस पर आपको अच्छा से मार्क्स प्रोवाइड कर सके। तो इस वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों, बने रहे मेरे साथ और देखते रहे Educo Classes को। अगर आप इस वीडियो पर, इस चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। दोस्तों बिना डिले के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि रिसोर्स होती क्या है। दोस्तों रिसोर्स जो भी होती है वो हमारे नेचर में अवेलेबल है, एवरीथिंग, सारे कुछ नेचर में अवेलेबल है। जैसे कि आप बात करते हो सनलाइट हो गया, वाटर्स हो गया, सॉइल हो गया, ये सारे हमारे नेचर में अवेलेबल है। तो क्या ये सारे रिसोर्स है? नहीं दोस्तों, ये सारे रिसोर्स तब तक नहीं हो सकते जब तक हमारे नीड को सेटिस्फाई नहीं करते। एक सिंपल भाषा में अगर हम बात करें कि हमारे नेचर में जो कुछ भी अवेलेबल होती है, जब वो चीज़ हमारे नीड को सेटिस्फाई नहीं करेगा तब तक रिसोर्स आप नहीं कर सकते हो। तो नीड को सेटिस्फाई कैसे करेगा? तो नीड को सेटिस्फाई करने के लिए रिसोर्स को आप मॉडिफाई करोगे। टेक्नोलॉजिकली एसेसेबल होनी चाहिए, इकोनॉमिकली फिजिबल होनी चाहिए दोस्तों, ठीक है, और जो एक्स-, कल्चरली एक्सेप्टेबल होनी चाहिए। अगर ये सारे टर्मिनोलॉजी, ये सारे कुछ नॉर्म्स को फुलफिल अगर कर रहा है कोई रिसोर्स, तो रिसोर्स हो सकता है। वाटर की अगर हम बात करें दोस्तों, जब तक उस वाटर को हम मॉडिफाई करके हम लोग उसको कुछ हमारे नीड को सेटिस्फाई करने जैसा कुछ बना नहीं लेते तब तक वो रिसोर्स नहीं कहलाएगा। ऐसे तो वाटर हमारे लिए या फिर एयर, चाहे हम सॉइल बोल सकते हैं, सनलाइट बोल सकते हैं, ये सारे हमारे इसेंशियल पार्ट है लाइफ का। लेकिन इसेंशियल पार्ट को हम अपने नीड के अकॉर्डिंग यूज करते हैं दोस्तों। तो हमारे पास क्या होनी चाहिए? टेक्नोलॉजी होनी चाहिए, हमारे पास, आ, इंस्टीट्यूशन होनी चाहिए, ताकि उस टेक्नोलॉजी के हेल्प से इंस्टीट्यूशन में ह्यूमन बींग्स, आ, नेचर के साथ इंटरेक्ट करेगा और सारे, आ, और उसको एक, आ, अपने एक रिसोर्स को अपने नीड के अनुसार आ, हमारे देश को इकोनॉमिक्स को डेवलप करने में हेल्प करेगा दोस्तों। तो अगर हम बात करें कि ह्यूमन बींग्स क्या करता है, टेक्नोलॉजी के हेल्प से इंस्टीट्यूशन में उन सारे रिसोर्स को मॉडिफाई करता है और हमारे देश की जो इकोनॉमिक्स होती है, Development होती है, उसको एसरेट करने में उसको हेल्प करती है। बात समझ में आ रही होगी। अब हम बात करते हैं कि क्या नेचर में जो कुछ भी अवेलेबल है वो फ्री है, या फिर कह सकते हैं do you think that resource are free gift of nature as assumed by many. दोस्तों इसका आंसर not आएगा। क्यों, देखते हैं। रिसोर्स जो होता है ना वो फंक्शन होता है, resource are a function of human activity, यानी ह्यूमन एक्टिविटी के वजह से हम क्या करते हैं, जो हमारे नेचर में अवेलेबल है चीज़ें उसको हम अपने एक्टिविटी से उसको मॉडिफाई करते हैं, चेंज करते हैं, है ना। ह्यूमन बींग्स जो होता है इसेंशियल कंपोनेंट, जो रिसोर्स की इसेंशियल कंपोनेंट, कंपोनेंट को टैकल करता है और उसको ट्रांसफॉर्म करता है हमारे नीड के अकॉर्डिंग, हमारे, अ, अ, उस रिसोर्स को, अ, हमारे नीड के अकॉर्डिंग उस कंपोनेंट को चेंज करता है दोस्तों। अब नेक्स्ट हम लोग इस डायग्राम के हेल्प से आपको हम बताएंगे कि रिसोर्स को हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं। तो रिसोर्स को हम लोग फोर वेज पर हम लोग क्लासीफाई करेंगे। पहला, based on origin, based on accessibility, based on ownership and based on status of development. दोस्तों बेस्ड ऑन ओरिजिन में हम बात करेंगे बायोटिक और एबायोटिक, है ना। बायोटिक क्या होता है कि जैसे कि ह्यूमन बींग्स हो गया, फ्लोरा हो गया, फौना हो गया और लाइव स्टॉक हो गया। फ्लोरा का मतलब होता है आपका, आ, जान लेंगे कि जो वेजिटेशन पार्ट हो गया उन सारे को फ्लोरा कहते हैं। लाइक प्लांट हो गया, ट्री हो गया, फ्लावर्स हो गया, ये सारे जो वेजिटेटिव पार्ट्स हो गया उसको फ्लोरा कहते हैं। फौना एनिमल्स, है ना, फ्लोरा, फौना एनिमल्स हो गया। और लाइव स्टॉक्स तो आप समझ रहे हो लिविंग बींग्स, लिविंग क्रिएचर से रिलेटेड लाइव स्टॉक की बात कर रहे हैं। अबायोटिक का मतलब होता है दोस्तों कि जो नॉन लिविंग थिंग्स होता है नेचर में जो अवेलेबल होता है, रॉक्स एंड मिनरल्स। अब बात करेंगे हम, आ, बात करेंगे बेस्ड ऑन एग्जिस्टिबिलिटी दोस्तों। बेस्ड ऑन एग्जिस्टिबिलिटी में हम बात करेंगे रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल। तो रिन्यू जिसको हम कर सकते हैं, जिस रिसोर्स को हम रिन्यू कर सकते हैं टाइम टू टाइम, उसको हम रिन्यूएबल रिसोर्स कहेंगे, like water, forest and wild life. Second non renewable resource जैसे होता है कि इसको भी रिन्यू कर सकते हैं, लेकिन इसको रिन्यू करने में काफ़ी लंबे वक्त लगता है दोस्तों। फॉसिल्स फ्यूल्स और मेटल्स आता है, है ना। रिन्यूएबल में भी दो चीज़ होता है, कंटिन्यूअस या फ्लो, जैसे कि विंड हो गया और वाटर हो गया, और दूसरा होता है रिन्यूएबल में बायोलॉजिकल होता है।
नॉन रिन्यूएबल में हम बात करेंगे रिसाइकल जिसको कर सकते हैं, जैसे मेटल्स हो गया, मेटल्स को हम रिसाइकल करके फिर से उसको रीयूज करते हैं। नॉन रिसाइकेबल जैसे फॉसिल्स फ्यूल्स, एक बार फॉसिल्स फ्यूल्स का यूज कर लिया, जैसे कि मैं पेट्रोल और डीजल की बात कर रहा हूँ, वन टाइम्स अगर यूज कर लेते हैं तो फिर दोबारा वो यूज करने लायक नहीं रहता, इसको हम बोलते हैं नॉन रिसाइकेबल। अब हम बात करेंगे रिसोर्स का बेस्ड ऑन ओनरशिप। ओनरशिप कहने का मतलब है कि जिसमें हमें राइट्स होती है, तो राइट्स में हम दो चीज़ों में डिवाइड करेंगे, एक इंडिविजुअल राइट्स और एक कम्युनिटी का राइट्स होता है, दूसरा नेशनल और चौथा जो होगा इंटरनेशनल। तो पहले हम बात करेंगे कि इंडिविजुअल क्या होता है। जैसे कि हम, हम पर्सनली कोई चीज़ खरीदते हैं जिस पर मेरा पर्सनल राइट्स होता है, लाइक प्लॉट्स हो गया, हाउसेज हो गया, वेल्स हो जाएंगे, हमारा कॉमर्शियल वैन हो जाएगा, व्हीकल्स हो जाएगा, जिसको हम क्या करते हैं पर्सनली खरीद कर उसको कहीं पर लगा देते हैं ताकि उससे कुछ पैसे हम कमा सकें, वो हमारे लिए रिसोर्स हो जाएगी। कम्युनिटी का मतलब होता है दोस्तों कि जिस पर पूरा एक समाज का, एक सोसाइटी का आ, आ, राइट्स होती है, जैसे कि पब्लिक पार्क इंडिविजुअल पीपल का नहीं होता है, सारे लोग उसमें बैठते हैं और सारे लोग उसका, सारे लोगों का राइट्स होता है, ब्यूरियल ग्राउंड्स है ना। दे देन हम बात करेंगे नेशनल रिसोर्सेज। जो नेशनल रिसोर्सेज होता है जैसे कि मिनरल हो जाएगा, फॉरेस्ट हो जाएगा, वाइल्ड लाइफ होगा, यानी हमारे देश में इन सारे चीज़ों अगर है तो इस पर किसका अधिकार होगा, हमारे कंट्री का अधिकार होगा, इसलिए सारे नेशनल रिसोर्सेज में आ जाएंगे। इंटरनेशनल में हम बात करेंगे एटमॉस्फेयर में जो कुछ भी आप करते हो, जैसे कि सैटेलाइट वगैरह, तो आ, वो हमारे लिए इंटरनेशनल रिसोर्स हो जाएगा। ओशन, अगर हम 200 नॉटिकल माइल्स के अलावा यानी 12 नॉटिकल माइल के अंदर में हमारा नेशनल रिसोर्सेज होगा। अगर समुद्र के अंदर समुद्री तट यानी कोस्टल एरिया से लेकर 12 नॉटिकल माइल यानी 22.2 किलोमीटर तक जो भी आ, समुद्र का जो डिस्टेंस है उसके बीच में अगर जो भी रिसोर्स मिलेगा वहाँ तक, तो वो हमारे देश का होगा, उसके बाद इंटरनेशनल होगा दोस्तों। दूसरे हम बात करेंगे based on status of development. इसमें क्या होता है, इसको भी हम चार पार्ट में डिवाइड करेंगे। First potential, second developed, third stock and fourth reserve. तो पोटेंशियल में क्या होता है, wind and solar energy, tidal, thermal. Developed में कोल एंड वाटर होगा दोस्तों, stock hydrogen and oxygen, reserve water and forest. इसको सारे को वन बाय वन करके हम लोग डिस्कस करेंगे। बने रहे मेरे साथ और कंप्लीट वीडियो अंत तक देखें ताकि आपको समझने में कोई प्रॉब्लम परेशानी नहीं हो। हमने ये बता दिया टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज में बेसिस बेसिस ऑफ ओरिजिन, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो, इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा, इसको आप स्क्रीनशॉट लो। नेक्स्ट हम बात करेंगे ओनरशिप, हमने बताया नेशनल रिसोर्सेज में कुछ डिस्कस करना चाहेंगे।
हम लोग बताया, मैंने जो बताया दोस्तों कि टेक्निकली और रिसोर्सेज जो होता है हमारे नेशंस का होता है और हमारे कंट्री के अंदर में जो भी रिसोर्सेज होती हैं वो हम जैसे कि आपका रोड हो गया, पब्लिक गुड्स हो जाएंगे, कैनल्स हो जाएंगे, रेलवेज हो जाएगा, मिनरल्स हो जाएगा, वाटर रिसोर्स, फॉरेस्ट, ये सभी हमारे हमारे देश का अधिकार होता है, इसलिए हमारे ये सभी नेशनल रिसोर्सेज में आएंगे। मैंने ये भी बताया कि आपको 12 नॉटिकल माइल्स यानी 22.2 किलोमीटर के अंदर सी कोस्टल एरिया से लेकर 22.2 किलोमीटर के अंदर कुछ भी चीज़ अगर समुद्र में मिलेगा वो हमारे देश के लिए होगा। अब हम बात करेंगे 24 नॉटिकल माइल्स को 44.4 किलोमीटर में मेजर करेंगे, यानी 24 नॉटिकल माइल इक्वल्स टू 44.4 किलोमीटर होता है। इसमें क्या है कि यूएस कंटीजियस जोन इसको बोलते हैं, यानी EEZ, exclusive economic zone, है ना। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो होता है दोस्तों, इसमें एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन यहाँ पर इसको यहाँ टू हंड्रेड टू हंड्रेड से ऊपर वाले को बोलते हैं दोस्तों, यहाँ पर इसको कट कर देंगे। तो 24 नॉटिकल माइल्स के अंदर में अगर कुछ भी, जैसे कि कुछ मिलता है या फिर किसी दूसरे कंट्री का कुछ शिप वगैरह अगर मूव करता है, तो आप पहले आपको यूएस यानी यूनाइटेड नेशन से आपको क्या करना है, यूनाइटेड स्टेट से आपको परमिशन लेनी होगी, है ना। और उस परमिशन के अकॉर्डिंग जिस कंट्री के नज़दीक 24 नॉटिकल माइल्स रहेगा उसका उस पर राइट्स होता है, उसके फेवर में वो डिसीजन देता है दोस्तों। ये जो नॉटिकल माइल्स जो थी ना, ये नाइन्टी ट्वेंटी नाइन सितंबर नाइनटीन नाइनटीन को आ, मतलब एक प्रकार का कह सकते हैं 99 को आ, पास किया गया, बनाया गया, रूल बनाया गया, उसी उस रूल के अकॉर्डिंग अब सारे फॉलो की जाती है। दूसरी हम बात करेंगे इंटरनेशनल रिसोर्सेज। इंटरनेशनल रिसोर्सेज में हम देखेंगे कि 200 नॉटिकल माइल्स यानी समुद्र जो कोस्टल एरिया है उससे 200 नॉटिकल माइल्स जो आपका होता है ई ई जेड में आता है, यानी 200 nautical miles equals to 370.4 kilometre होता है। और इस लॉ को बनाया गया था 1982 में यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन में। तो इसमें ये चीज़ें हैं कि इसके अंदर में अगर कुछ मिलता है समुद्र के अंदर तो वो सारा हमारे वर्ल्ड का होगा, यानी उस पर किसका अधिकार होगा, यूएनओ का, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का, और वो डिसाइड करेगा इसको किसको देना है। लेकिन अब एक बात बताते हैं यहाँ पर कि मैग्नीज नोड्यूल्स करके एक माइंस है जो समुद्र में पाई जाती है, मैग, मैग्नीज नोड्यूल्स करके। इस पर क्या है कि 200 नॉटिकल माइल्स या फिर 200 नॉटिकल माइल्स के अलावा भी अगर ये मिलता है, ये मिनरल्स आपके समुद्र में मिलता है, तो इसको, इस पर जो अधिकार है वो इंडिया का है। ऐसा यूएनओ ने राइट दे रखा है इंडिया को, ताकि वो इसका यूज कर सके या जो भी करना है वो अपना कर सके, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करेंगे on the basis of the status development. तो इस ये सारा कुछ हम पोटेंशियल रिसोर्सेज, डेवलप्ड रिसोर्सेज, इन सारे को डिस्कस करेंगे। तो पहले हम बात करेंगे पोटेंशियल रिसोर्सेज क्या होता है।
तो एक वैसे रिसोर्स होते हैं पोटेंशियल रिसोर्सेज में जो हमारे पास, हम कैपेबल हैं, हमारे पास वो रिसोर्स अवेलेबल है, लेकिन हम उसको सही तरीके से यूज नहीं कर पा रहे हैं। जैसे कि अगर हम बात करें, हम बात कर रहे हैं सनलाइट की, सोलर एनर्जी की, तो विंड एनर्जी की, तो ये सोलर और विंड एनर्जी हमारे देश में बहुत प्रचुर मात्रा में है और कह सकते हैं कि राजस्थान और गुजरात जैसे जो स्टेट है वो पोटेंशियल है उसके पास, वहाँ पर विंड और सोलर एनर्जी बहुत ज़्यादा आती है, लेकिन हम उसको सही वेस में यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं। तो क्यों नहीं यूटिलाइज कर पा रहे हैं? क्योंकि हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है उस तरीके से, इसलिए वो रिसोर्सेज क्या हो रही है, वेस्ट हो रही है। हमें क्या करना चाहिए, यूटिलाइज करनी चाहिए। इस प्रकार के पोटेंशियल, हम पोटेंशियल हैं, हम सक्षम हैं, लेकिन हम उसको यूटिलाइज नहीं कर पा रहे क्योंकि हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है। लैकनेस ऑफ टेक्नोलॉजी की वजह से उस चीज़ों को हम लोग वेस्ट जाने दे रहे हैं। अब दूसरे हम बात करते हैं डेवलप्ड रिसोर्सेज। डेवलप्ड रिसोर्सेज वो रिसोर्स होती है दोस्तों जिससे हम रिसोर्सेज को क्या करते हैं, सर्वे करते हैं और सर्वे से ये पता करते हैं कौन सा रिसोर्स की क्वालिटी और क्वांटिटी अच्छी है, ठीक है ना। अगर क्वालिटी किसी रिसोर्स की अच्छी होती है तो उससे क्या होता है कि हम कम मात्रा से भी हम बहुत ज़्यादा रिसोर्स, बहुत ज़्यादा यूटिलाइज कर सकते हैं एनर्जी को। तो हम बात करते हैं कि अपने इन सारे चीज़ें टेक्नोलॉजी के हेल्प से क्या करते हैं, डेवलप्ड, यानी डेवलपमेंट रिसोर्सेज किस पर डिपेंड होता है, टेक्नोलॉजी पर। यानी जो रिसोर्सेज हम आ, हमारे माइंस या हमारे देश में मिल चुकी है, है ना, तो वो टेक्नोलॉजी के माध्यम से उसको निकालते हैं और, और वो क्या होनी चाहिए, एक फिजिबिलिटी होनी चाहिए, इकोनॉमिकली फिजिबिलिटी होनी चाहिए, है ना। ताकि फिजिबिलिटी इन द सेंस कहने का मतलब ये हुआ कि आपको जो निकालना है, जब आप रिसोर्स निकालते हो, इकोनॉमिकली फिजिबल का मतलब ही यही होता है कि जब आप रिसोर्स ज़मीन के अंदर से निकाल रहे हो तो उसकी वैल्यू निकाले हुए प्रोसेस की वैल्यू से कम होनी, ज़्यादा होनी चाहिए। अगर जो आप गोल्ड, गोल्ड की बात करते हो कि अगर गोल्ड आप माइन से निकाल रहे हो तो निकालने में अगर उसकी वैल्यू से ज़्यादा निकालने में ही लग जाएगा पैसा, तो उस, उस प्रकार के चीज़ों को हम निकालेंगे नहीं, वहीं पर रहने देंगे, ज़मीन के अंदर ही रहने देंगे, क्योंकि उसको निकालने में ज़्यादा पैसा लग रहा है, इसीलिए उसको इकोनॉमिकली फिजिबिलिटी कहते हैं दोस्तों। हाँ ना, उस टाइप के चीज़ों को हम रिसोर्स नहीं कहेंगे। रिसोर्स तभी होगा जब वो इकोनॉमिकली फिजिबल होना चाहिए और कल्चरली एक्सेप्टेबल होनी चाहिए। कल्चरली, कल्चरली एक्सेप्टेबल कहने का मतलब है कि मास बेस पर किसी भी रिसोर्स, जैसे कि एक एग्जांपल ले लेते हैं कि अगर हम बात करें कि कोई टेंपल है और टेंपल के नीचे बहुत बड़ा गोल्ड का माइंस लगा हुआ है, मतलब बिछा हुआ है, है मिल गया, और उस रिसोर्स को निकालने के लिए, उस मेटल्स को निकालने के लिए आपको टेंपल को तोड़ना पड़ेगा और उस टेम्पल्स का रिलेशन बहुत सारे लोगों के साथ जुड़ा हुआ है, तो इस प्रकार के रिसोर्सेज को हम क्या करेंगे, नहीं निकालेंगे, है ना, क्योंकि वो अ, अ, कह सकते हैं सोसाइटिकली एक्सेप्टेबल नहीं, कल्चरली एक्सेप्टेबल नहीं है, है ना। अब हम बात करेंगे स्टॉक की। तो स्टॉक क्या होता है? स्टॉक रिसोर्सेज में हम बात करेंगे एक ऐसी रिसोर्सेज जो हमारे इन्वायरमेंट में स्टॉक है, है ना, अवेलेबल है, लेकिन हम नहीं जानते हैं कि उसे यूज कैसे करना है, है ना। तो इस प्रकार के रिसोर्सेज को हम कहेंगे स्टॉक रिसोर्सेज। जैसे कि एक एग्जांपल ले लेते हैं कि हाइड्रोजन, जो हमारा एच टू ओ यानी एच टू ओ, जो इसमें हाइड्रोजन हो गया और वो ऑक्सीजन, इसका मतलब ये वाटर है, तो वाटर तो बन गया दोस्तों। तो ये हाइड्रोजन मीन्स एच, ये बहुत अच्छा रिसोर्स है एनर्जी की। हाइड्रोजन एग्जिस्ट कर रहा है बहुत प्रचुर मात्रा में, लेकिन हमें ये नहीं पता है कि उसे, हाँ, उसे यूज कैसे करना है, यानी we don't know कि how to use it for this purpose. हमारे पास उतनी टेक्नोलॉजी नहीं है, इस वजह से हम उसको यूज नहीं कर पा रहे हैं। तो इन फ्यूचर उसको हम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं टेक्नोलॉजी के डेवलप होने के बाद, लेकिन फ़िलहाल तो यूज नहीं कर रहे हैं ना। तो इस प्रकार के रिसोर्सेज को हम लोग स्टॉक रिसोर्सेज कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे रिजर्व रिसोर्सेज। रिजर्व रिसोर्सेज उस टाइप के रिसोर्सेज को कहते हैं दोस्तों कि जो हम लोग फ्यूचर के लिए बचा कर रखते हैं। जैसे कि वाटर की बात करते हैं, है ना, जिसको फ्यूचर रिक्वायरमेंट, अगर आप वाटर आज वल्गरली मतलब बेतुका तरीके से आप उसको वेस्ट कर देते हो यूज करके, तो फ्यूचर में उसे हम बचा नहीं सकते हैं, सेव नहीं कर पाए। इसलिए उसे हम लोग क्या करते हैं, सेव करते हैं ताकि वो बच जाए और फ्यूचर के लिए हमें हमारी रिसोर्सेज बची रहे और फ्यूचर में उसे यूज कर सकें, है ना। फॉरेस्ट हो गया, या फिर हम कह सकते हैं वाटर को हम लोग डैम बनाकर क्या करते हैं, उसको प्रिजर्व करते हैं, रिजर्व करते हैं दोस्तों। अब हम बात करेंगे डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेज। दोस्तों डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेज कहने का मतलब है जिस तरीके से आज हम रिसोर्सेज को यूज कर रहे हैं बिल्कुल ही डिस्क्रिमि इनडिस्क्रिमिनेटली, तो उस हिसाब से हमारे लाइफ में प्रॉब्लम आने वाला है। रिसोर्सेज को अगर बेतुके तरीके से यूज करेंगे तो कल हमारे पास रिसोर्स रह नहीं रहेंगे और जिससे हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। इसलिए ये सभी क्यों हो रहा है, क्योंकि ह्यूमन का जो नेचर है ना, ग्रीडी हो चुका है। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। हमारे पास एक कार होते हुए भी दूसरा कार हम खरीद लेते हैं। इससे प्रॉब्लम ये आती है कि उस रिसोर्सेज का हम मिसयूज कर रहे हैं। हमारे पास पैसे हैं फिर भी हम उसका यूज कर रहे हैं, बिना मतलब का उस हम दूसरा कार खरीद लिए हैं, जिससे क्या होता है उन सारे लोगों के पास वो कार नहीं पहुंच पाते हैं जिसको नीड है। यानी हमारा नीड नहीं था फिर भी हम दो कार तीन कार खरीद लिए हैं सिर्फ शो आउट करने के लिए। लेकिन जिन्हें पास, जिनके पास पैसे कम थे और जिनके पास पहुंच नहीं थी और वो कार नहीं खरीद पाए, तो इस प्रकार के रिसोर्सेज को हम कह सकते हैं हमें क्या करना होगा, हमें इस तरह का प्रॉब्लम से बचने के लिए हमें इस पर बात विचार करना होगा। अब बात आती है कि इसको कैसे कंट्रोल किया जाए। और भी कुछ बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकती है दोस्तों, जैसे कि इनडिस्क्रिमिनेट एक्सप्लॉयटेशन जो होती है रिसोर्सेज को ज़्यादा हार्म करता है। दूसरी चीज़ ग्लोबल वार्मिंग, ओजोन लेयर। अगर आप बहुत गलत तरीके से आप व्हीकल्स बहुत सारे रखते हो, फैक्ट्री का यूज करते हो या फिर अनदर टाइप का कुछ डिवाइसेज यूज़ करते हो, जिससे क्या होता है इन्वायरमेंट ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है, इन्वायरमेंट में पॉल्यूशन बढ़ती है, लैंड डिग्रेडेशंस होती है, ओजोन लेयर डिप्लीशन होती है, ये सारे प्रॉब्लम आती है। ओजोन लेयर डिप्लीशन कहने का मतलब है दोस्तों कि यहाँ पर आपको ओजोन लेयर में आ, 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 उसकी लेयर में होल हो जाना, जिससे क्या होता है कि यूवी ray, ultraviolet ray sun से आती है और हमें हमारी हमें प्रॉब्लम हमारी प्रॉब्लम को क्रिएट करती है। स्किन डिजीज जैसे बीमारी डिजीज जो होती है वो बढ़ाती है। अब हम बात करेंगे equitable distribution of resources had become essential for sustain quality life and globe peace. तो हमें क्या करना है कि हमें सही तरीके से यूज करके रिसोर्सेज को हमें अपने एनवायरनमेंट को बचानी है और रिसोर्स को फ्यूचर जनरेशन के लिए सेव करना है, है ना। अगर अभी जो हमने बताया कि अगर प्रेजेंट जो ट्रेंड है कि एक के पास बहुत सारे कारें होती है, एक के पास बहुत सारे मोबाइल होते हैं और दूसरे के पास वो पहुंच ही नहीं पाती है, तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा हमारे प्लानेट के लिए डेंजर है, है ना। तो हमें प्लानिंग करना है कि कैसे हम रिसोर्स का यूज कर सकें। तो सस्टेनेबल एग्जिस्टेंस जो है हम लोग Development पर आते हैं, सस्टेनेबल Development का यूज करेंगे। तो सस्टेनेबल Development क्या है इसको देखते हैं। तो दोस्तों सस्टेनेबल इकोनॉमिक Development का मतलब होता है एक ऐसा development should take place without damaging the environment. यानी हम डेवलप करेंगे, देश को डेवलप करेंगे, अपने को करेंगे, अपने कंट्री को करेंगे, अपने परिवार को करेंगे, लेकिन उसके लिए हमें इन्वायरमेंट को कीमत नहीं चुकानी होगी। हमें इन्वायरमेंट को अगर डिस्ट्रॉय करते हैं, डैमेज करते हैं तो हमारे लिए प्रॉब्लम होगा। इसलिए बिना डैमेज किए हमें अपने आप को Development करनी है और Development जो होनी चाहिए आ, मतलब एक पीसफुली होनी चाहिए, ना कि आ, आ, हमारे जो फ्यूचर जनरेशन को हार्म करे, हमारी फ्यूचर जनरेशन में इसको यूज कर सकें। दोस्तों एक समिट हुआ था इसी सबको लेकर रियो डी जेनेरियो में 1992। यहाँ से भी क्वेश्चंस आपको अराइज की जाती है कि इसमें जो हंड्रेड जो स्टेट्स के हेड थे यहाँ पर पार्टिसिपेट किए थे और ये रियो डी जेनेरियो जो है ब्राज़ील में है और ये फर्स्ट यहाँ से क्वेश्चन एकदम सीधे सीधे क्वेश्चन पूछा जाता है, ये फर्स्ट इंटरनेशनल अर्थ समिट था, ठीक है ना। यहाँ पर सारे लोग एड्रेस मतलब अपने विचार रखते हैं। प्रॉब्लम क्या थी, इन्वायरमेंटल को प्रोटेक्ट करना है, socio economic development at global level पर जो हमारा ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है उसको लेकर यहाँ पर विचार किया गया था, है ना। इसमें सारे लोगों ने अपने मतलब साइन किए थे और इसमें एक एजेंडा 21 एजेंडा सेट किया गया था दोस्तों। तो इसमें 28 एजेंडा में क्या था उसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। इसका मेन जो पॉइंट थी, ऑब्जेक्टिव थी कि हमें ग्लोबल सस्टेनेबल Development पर विचार करना है, यानी हम डेवलप करेंगे लेकिन वो Development क्या होनी चाहिए, किसी इन्वायरमेंट को, हमारे इन्वायरमेंट को डैमेज किए बिना हमारी Development होनी चाहिए, है ना। दूसरी बात, इस एजेंडा में ये तय, तय किया गया combat environment damage, property, poverty, disease through global cooperation, common interest, mutual needs and share responsibility. हम तीसरी बात करेंगे कि जो लोकल गवर्नमेंट होगा, है ना, should draw its own local agenda, अपने लोकल एजेंडा को ध्यान में रखकर वो अपने, अ, लोकल बेस पर काम करेगा ताकि इन्वायरमेंट को हार्म ना हो, एक दूसरे को सजेस्ट ना करे और बिना सजेस्ट किए, बिना लेक्चर दिए हम काम करेंगे विदाउट, अ, डैमेजिंग इन्वायरमेंट, ठीक है। तो यहाँ तक तो आपका सारा क्लियर है। नेक्स्ट वीडियो में और भी हम डिस्कस करेंगे, तब तक, अ, आप यहाँ पर आप क्वेश्चन यहाँ से कर लेते हैं फटाफट। What are the biotic और एबायोटिक रिसोर्स? वेरी गुड, बहुत ही सिंपल है, आप यहाँ पर देख भी लेना, आंसर दिया हुआ है। Land, uh, left without cultivation for one less than one agriculture, ये क्वेश्चन टाइम है दोस्तों। यहाँ पर क्वेश्चंस जितना मैंने पढ़ाया उससे रिगार्डिंग रिलेटेड ये सारे क्वेश्चन हैं, आप इसे करेंगे। uh, आप the first international earth summit कब हुआ था, तो रियो, कहाँ हुआ था, Rio de Janeiro. Resources which are found in regional but have not been utilize, तो उस टाइप के रिसोर्सेज को पोटेंशियल कहते हैं। वीडियो ज़्यादा बड़ा हो रहा है इस वजह से मैं इस फटाफट कर रहा हूँ। आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीन पॉज करके, और इसको क्वेश्चंस को जो नीचे दे रखे हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर से क्वेश्चंस को लिया गया है जो board में पूछे गए हैं, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इन सारे को आप स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको एग्जाम में हेल्प हो सके। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलते हैं, सेकंड पार्ट देखना ना भूलें ताकि और अच्छे से आपको कंसेप्ट क्लियर आ जाए। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक अपना ख्याल रखेंगे। Have a next good day, bye bye.